फ्रेंड्स, खीर तो आपने बहुत बार खाई होगी, एक बार मेरे तरीके से ये lauki ki kheer खाइएगा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, एकदम झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, कढ़ाई में बनाएंगे हम ये lauki ki kheer. तो देरी ना करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So दोस्तों, lauki ki kheer बनाने के लिए सबसे पहले हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब क्या करेंगे, इसमें हम दूध डालेंगे। तो दूध हम ढाई सौ ग्राम डाल देंगे यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम दूध डालने के बाद इसको अच्छे से बॉईल कर लेते हैं। इतने हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने आधी लौकी ले ली है, इसका ऊपर से डंठल निकाल देंगे। अब इसके ना ऊपर से छिकल निकाल देंगे इस तरीके से, जैसे मैं निकाल रही हूँ ना, आपको इसी तरीके से निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, मैं इसका पूरा छिकल निकाल देती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पूरा छिकल निकाल दिया है, अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। अब एक हम कद्दूकस ले लेंगे और इस तरीके से हम इसको कस लेंगे। अच्छा गाइस, एक बात का ध्यान रखना, जो आप कसोगे ना तो आपको ना बहुत ही बारीक साइज़ में कसना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सारी मेरी लौकी कस के तैयार हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों, चलिए दोस्तों, अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम निचोड़ लेंगे। इसका सारा पानी हम निकाल लेंगे ताकि जो हमारी खीर बने ना तो बिल्कुल पनीली ना बने। तो चलिए दोस्तों, सारी मैंने लौकी इकट्ठी करके इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बातों ही बातों में मेरी सारी लौकी अच्छे से निचोड़ चुकी है। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल भी इसमें नमी नहीं है, आप देख सकते हैं। तो मैंने ये दूसरे बर्तन में कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इतने हमारे ना जो दूध दूध था ना कढ़ाई पे हमने रखा था, वो भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा दूध बॉईल हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, अब क्या करेंगे हम यहाँ पे जो हमने लौकी कसी थी ना, वो लौकी हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे दूध में और इसको कंटिन्यू चलाएंगे। तो कंटिन्यू इसलिए चलाएंगे क्योंकि लौकी जब भी दूध में जाती है तो फट जाता है दूध, तो इसलिए हमने पहले से ही बॉईल कर लिया था ये, तब हमने ये लौकी डाली है। इसको अब भी कंटिन्यू चलाते जाएंगे। चलिए दोस्तों, अच्छे से ये पक चुकी है, तो इसको एकदम से फिर से हम बॉयल होने देंगे अच्छे से। आप जितना पकाएंगे ना उतनी अच्छे से ये lauki ki kheer बनेगी। तो फ्रेंड्स, अब क्या करेंगे, इसमें इसी बीच में हम यहाँ डाल देंगे जो दिवाली पे खिलौने से पूजा नहीं होती, वही खिलौने ये मीठे होते हैं, तो वो मेरे बचे हुए थे तो मैंने ये डाल दिए हैं। और आप चाहो तो इसमें चीनी डाल सकते हैं, जैसा आप खा सकते हो, कम या ज़्यादा। तो यहाँ मैंने मीठे वाले खिलौने डाल दिए हैं। डालने के बाद इसको अच्छे से घुलने देंगे, इतने ही घुलेगा, अच्छे से पकने देते हैं। इतने हम मेवे की तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पे बादाम ले लिए हैं थोड़े से, थोड़ी सी किशमिश ले ली है, मक्खन ले ली है मैंने यहाँ पे, काजू और चिरौंजी भी ले ली है, और मैंने थोड़ा सा गोला भी कस के रख लिया था, और थोड़े से हमने ले लिए हैं मखाने। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने अच्छे से कट करके तैयार कर लिए हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम जल्दी से देख लेते हैं अपनी खीर को भी। खीर भी अच्छे से पक चुकी होगी और इसमें जो खिलौने हमने डाले थे ना वो भी अच्छे से घुल चुके होंगे। तो चलिए दोस्तों, चेक कर लेते हैं हम उसको भी। सो फ्रेंड्स, ये देखिए खिलौने बहुत ही अच्छे से घुल चुके हैं इस खीर में, और आप देख सकते हैं लौकी भी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है, एकदम से गल चुकी है। तो चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, अब ड्राई फ्रूट्स ले लेंगे और सारे ड्राई फ्रूट्स एक साथ डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने पहले किशमिश वगैरह डाल दी है। अब यहाँ पे हम गोला और मखाने भी डाल देंगे। डालने के बाद अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से पहले स्पैचुला ले लेंगे, इसको अच्छे से हम मिला लेंगे इस तरीके से। जैसे मैं मिला रही हूँ ना आपको वैसे ही मिला लेना। अच्छे दोस्तों, इसमें थोड़ा सा दूध कम लग रहा है तो अभी हम दूध नहीं डालेंगे। पहले हम इसको अच्छे से मेवा को मिला के और इसको ना अच्छे से पहले हम बॉयल होने देंगे। तो चलिए दोस्तों, इसको अच्छे से बॉयल होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये बॉयल हो चुकी है और इसमें ना मेवा बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। अब क्या करेंगे हम, इसमें बाद में डालेंगे दूध। तो यहाँ मैंने दूध डाल दिया है और दूध डालने के बाद हमने अच्छे से इसको मिला लिया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से हमारी खीर बनी है। तो चलिए इसको अच्छे से एक बार और बॉईल लगा लेते हैं जब तक इसमें मलाई ना पड़ जाए। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से खीर में मलाई पड़ के तैयार हो चुकी है और जो हमारी मेवा थी ना वो वो भी बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। आप देख सकते हैं मैं इस स्पैचुला से कंटिन्यू चला रही हूँ। खीर एकदम परफेक्ट तरीके से बनी है। आप जब भी इस तरीके से बनाएंगे ना गाइस, बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनेगी। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना, आपकी खीर बिल्कुल भी नहीं फटेगी अगर लौकी की इस तरीके से खीर बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग फटाफट से। सो फ्रेंड्स, ये देखिए गर्मा गर्म हमारी lauki ki kheer बनकर तैयार हो चुकी है और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है और कढ़ाई में एकदम परफेक्ट तरीके से बनी है झटपट से। और फ्रेंड्स, बिल्कुल भी हमारी खीर फटी नहीं है, क्योंकि अधिकतम लोगों को मैं देखती हूँ जो लौकी की खीर होती है ना वो फट जाती है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे ना बिल्कुल भी आपकी लौकी की खीर नहीं फटेगी और बहुत जल्दी झटपट बन जाएगी, बिल्कुल भी समय नहीं बन लगेगा। और एक बार कढ़ाई में बनाकर ज़रूर देखिएगा गाइस, बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये lauki ki kheer कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। और गाइस, बहुत ही टेस्टी लगती है, घर आए मेहमान को भी बनाकर खिला सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनती है। आपके बच्चे लौकी नहीं खाते हैं ना तो आप इस तरीके से खिलाइएगा, बहुत ही हेल्दी होती है ये खीर। तो भाई बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है, एक बार ट्राई करना भाई। मेरे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी, तो बच्चे तो बच्चे बड़े भी बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। घर आए मेहमान को भी बना के खिला सकते हैं, बहुत ही टेस्टी और एकदम परफेक्ट बनती है। तो चलिए दोस्तों, आज की हमारी ये लौकी की खीर आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना भाई, और भर भर के लाइक कर देना। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारी lauki ki kheer की recipe आपको कैसी लगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके और एंजॉय कर सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.